मिठाई खाना तो हर कोई पसंद करता है, पर अगर यही मिठाई हम झटपट घर पे बना सके तो बाज़ार जाने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि बाज़ार से लाई हुई चीज़ों से घर का बना हुआ हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, हेल्दी होते हैं। ऐसे में हम चाहे तो मिठाई को भी हेल्दी बना सकते हैं, क्योंकि आज की जो मिठाई है ये हमने आटे से बनाया है, तो आटा एक हेल्दी चीज़ है, ये हम सभी जानते हैं। तो आटे से बने हुए ये मिठाई अगर आप बना के रख देंगे तो कभी भी आपको मिठाई खाने का मन हो तो आप इसे खा सकते हैं। कम सामान में बहुत ही टेस्टी मिठाई ये बनता है और वक्त भी बनाने में बहुत ही कम लगता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं ये मिठाई। तो hello friends, welcome to Sofika's kitchen. अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। आप घी की जगह बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो घी को हम पहले मेल्ट होने देंगे, आंच को बिल्कुल धीमे रखनी है आपको। अब इसमें डालेंगे एक कटोरी गेहूं की आटा और इस आटे को हम बहुत ही अच्छी तरीके से भूनेंगे। करीब सात आठ मिनट हम इसे भूनेंगे ताकि इसकी जो कच्चापन है वो निकल जाए, आटा थोड़ा लाइट हो जाए इस तरह से और इसका कलर भी हल्का चेंज हो जाए। और जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाए हम इसे निकाल लेंगे किसी प्लेट में और ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए हो गया है। पैन को हम थोड़ा साफ़ कर लेंगे और इसी पैन में हम डालेंगे आधे कटोरी चीनी। तो चीनी आप थोड़ा सा कम ज़्यादा रख सकते हैं, अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ी सी पानी हमने डाल दिया है, जितना चीनी उसकी आधा हमने पानी डाला है। और अब हम इसे भी अच्छे से मेल्ट होने देंगे चीनी को भी। आंच को मीडियम रखते हुए हमें इसकी एक तार की चाशनी बना लेनी है। तो इस तरह बीच बीच में चेक करिए, ये देखिए एक मिनट और हमें इसे चलानी होगी। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा फूड कलर, ये ऑप्शनल है, आप नहीं भी डाल सकते हैं। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इससे कलर जो है वो थोड़ा सा बढ़िया हो जाते हैं। तो अब हम इसे चेक करेंगे। तो ये देखिए हमारा एक तार की चाशनी बनके तैयार है। तो इस स्टेज पे हम ये जो गेहूं के आटा है हम इन्हें डाल देंगे। सारे आटे को हम इकट्ठे डाल देंगे। गैस की फ्लेम को अब धीमा रखिएगा और धीमी आंच पे हमें इसे अभी पकाना है। अच्छे से हमें चाशनी के साथ इसे पकाना है। इस तरह से इकट्ठा करते हुए आप अच्छे से इसे चला लीजिए। ये देखिए हमारा जो बर्फ़ी का पेस्ट है वो लगभग तैयार हो गए हैं। गैस को इस स्टेज पे बंद कर दिया है हमने और इसे इस तरह से थोड़ा सा और हम फेंट लेंगे बढ़िया से।
ये देखिए हमारा पेस्ट जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। हमने दो इलायची भी डाल दिया है। तो अब हम इसको शेप देंगे। आप जैसे चाहे इसका शेप दे सकते हैं। तो मैं इसे किसी ढक्कन की सहायता से, ये देखिए ये दवा का जो ढक्कन आते हैं मेज़रमेंट वाला, तो उसी से हमने इस तरह का क्यूब्स बनाया है। ये देखने में बहुत ही प्यारा लगता है, तो बच्चे भी इसे बहुत पसंद करते हैं। तो मैं इस तरह से बना रही हूँ। ये जो है ये मिठाई थोड़ा सा टाइट बनेगा क्योंकि हमने इसका एक तार की चाशनी बनाया है, तो ये थोड़ा सा टाइट रहेगा और हम थोड़ा सा सॉफ्ट वाला भी बनाएंगे तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो इस तरह से देखिए मैंने थोड़ा सा बना लिया है और जो बाकी का बचेगा वो मैं थोड़ा सा सॉफ्ट बना के दिखाऊंगी आपको। फटाफट से बन जाता है, बहुत इजी है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अब ये जो पेस्ट है ये देखिए थोड़ा सा हार्ड हो चुका है। तो अब हम इसमें मिलाएंगे तीन टेबलस्पून दूध और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे हम एक मिनट पका लेंगे और उसके बाद हम इसे सेट करेंगे। सॉरी फ्रेंड्स, मेरा जो कैमरा है वो ऑफ रह गया था तो मैं आपको दिखा नहीं पाई। तो ये देखिए हमारा जो पेस्ट है ये इस तरह से तैयार हो जाता है। तो आप देख के समझ गए होंगे कितना ठीक है ये। तो इसे अब हम किसी टिफ़िन या किसी केक टिन में भी आप इसे सेट कर सकते हैं। हाथों में थोड़ा सा घी लगा के हम इसे हाथों से ही सेट करेंगे। तो ये जो मिठाई है ये थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा, दोनों ही खाने में बहुत टेस्टी होगा। आप एक बार इस तरह से बना के ज़रूर खाइए। तो ये देखिए इसे ऊपर से अच्छे से प्लेन कर देना है और आप जैसे भी चाहे इसे सजा सकते हैं। अब इसे आधे घंटे के लिए हम फ्रीज़ में रखेंगे। आधे घंटे में ये बहुत ही बढ़िया से सेट हो जाएगा और उसके बाद हम इसकी बर्फ़ी निकालेंगे। तो ये देखिए ये भी अच्छे से टाइट हो चुका है। तो अभी हम दोनों को ही आपको दिखाएंगे। तो ये देखिए आधा घंटे हो चुका है। तो अब हम इसे इस तरह से कट करेंगे। आप अपनी मनचाहे आकार में इसे कट कर सकते हैं। इसकी काटने के अंदाज से ही आपको पता लग गया होगा कि ये कितना सॉफ्ट बना है। यकीन मानिए इतने कम सामान में ये बहुत ही बढ़िया मिठाई बनके तैयार होता है और आप इसे कई दिनों तक रख के खा सकते हैं। खाने में बेहद टेस्टी होता है और घर के कम सामान में ही ये बनके तैयार हो जाते हैं। आपने खुद ही देखा कितना कम सामान लगा है और बहुत ही सस्ते मिठाई कहा जा सकता है इसे। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आए होंगे। तो देखिए कितना बढ़िया ये बर्फ़ी बनके तैयार हुआ है और वो भी आटे की है और खाने में इतना टेस्टी है, कोई नहीं कहेगा कि सिर्फ एक चम्मच घी इसमें आया है। ऐसा लगेगा आपको खाने से कि आपने इसे पूरा घी में ही बनाया है, इतना टेस्टी ये है। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आए होंगे। अगर ज़रा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इसी के साथ ही विदा लेती हूँ। Good bye and take care.